है मैं सेल्फ एम्राथ नमूशन वेलकम टू प्रोग्राम डिस्कवर हिस्ट्री डिस्कवर इंडिया तुड़े एलिटिल बिट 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 बाओ इंडिया हिस्ट्री दट वोट इस बिसकली अवर कुल्चर भारती संस्कृति विश्व की प्राचीनतम संस्कृतियों में से भारत भूनी आदिमानों के प्राचीनतम कर्म हो भी रही है सिंदु घाटी सब्यता के वेरूनों से प्रमाणित होता है कि बर्तमान से लगभग तीन हजार वर्स पहले उत्तरी भारत की बहुत बड़े भाग में एक उच्च कोटी की संस्कृति का विकास हो चुका था हुआ हमारी हरपा सब्यता थी हरपा सब्यता की जो टाइप पीरियेड से लेकर के 1750 बीसी इसी प्रकार वेदों में परिलिच्छित भारती संस्कृति नाकिवल प्राचीनता का प्रमाण है अपी तो वह भारती आध्यात्म और चिंतन की स्रिष्ट अविवेक्ति है भारती संस्कृति के महत्मुर्ण भी से स्ताया है कि ہजारों वरसों के बाद भी यह संस्कृति अपने मूल सरुत्वे ंजिवित हैं वहें मिस्र, बेसोपोटामिया, सीरिया, युनान और रौम के संस्कृतियां अपने मूल प्रारत। गीता उपनी सुदों के संदेश हजारों सालों से हमारी प्रेड़ा और कर्म के आधार है। भारती संस्कृती की सहिसुड प्रकृति ने उसे दिरगाई और अस्थायुत परदान किया है। संसार की किसी भी संस्कृती में साइधी इतिनी सहंसिलता हो। या संस्कृत के नाम पर कोई बंधन लगाये गए हैं। इसलिए प्राचीन भारती संस्कृति के पृतिक हिंदु धर्म को धर्म ना करकर कुछ मुल्यों पर आधारित एक जीवन पद्धती के संग्या दी गई और हिंदु का अभिप्राय किसी धर्म भी से इसके अनुवाई स ना लगाकर भारती से लगाया गया। भारती संस्कृति के सहुषूरता एं मुदार्ता के कारण उसमें ग्रहन सील प्रविर्ती की को विक्सित होने का उसर मिला। वस्तुतर जिस संस्कृति में लोगतंत्रयम अस्थायतों के आधार पर व्यापपो उस संस्कृति में ग्र युनानी अंकुशाण आधी भी यहां की संस्कृति में घुल मिन गए अध्यात्मिक्ता अर्थात धार्मिक्ता भारती संस्कृत के सभी अंगों जैसे धर्म, दर्शन, वास्तु, अस्थापत्य, मुर्तिकला और आधी को प्रवायित करती रही यहीं भौतिक्ता व्यापक र लूप में इसका अस्तित्व प्राचीन काल से बना हुआ है यह विसाल देश उत्तर में परवती भूभाग, पुर्वे में ब्रह्म पुत्र, उत्तर पस्ची में सिंदु नदी तता दच्छिड में हिंद महासागर तक विस्रित है भारत में एक सांस्कृतिक मिनेरंता बनी रही है, इसमें कभी सिमाओं को स्विकार नहीं किया गया, जिसके करण इसके प्राचीन अस्तित्व पोध आज भी क्रायम है, भारत की अस्मिता बनाये रखने में दूसरी महत्पूर्ची जीवन के आदर्सों का चुनाओं, भारती आदर्सों में बहारी वस्तूं के बजा आंतरिक उतलब्धियों पर अधिक जोड़ दिया गया, इसमें भारत के दर्सन और धर्म में संतोस आत्मनियत्रण निश्वार्थ भाव, सेवा, अपरिग्र, आदी अपरिग्र मतलब not to acquire property, आदी केंद्री मुल्ड बन गये, इसी तरह के विचार उपनी सुदूं, पुरा अधियास में एक चीज बताओंगा, आज में तुड़े विल टेल, इस तूप क्या है, इस तूप, बैसकी इस तूप प्राचिन काल में भारती स्थापत का बहुत बड़ा नमूना होता था, इस कुदपत्ती ऐसा माना जाता है रिगवेदी काल से हो रहा है, लेकिन ये बह बड़ी को जलाने के बाद अस्थिकलस में रखा जाता था ऐसे इसको और उसको एक जमीन में गाण करके एक माउंड बना जियाता था, वो ता था सेमी सर्केल हो जाता है, इस तूप प्राकृतिक रूप में थूप का साबदी करत धेर लगाना होता है, क्या लगाना होता है घेर लगाना होता है, क्या लगाना होता है? घेर लगाना होती है, जोक के अंतिम संसकार्थे संबन्ध ठिले, जिन में सारिक और से सुरश्चित रखे जाते थे चैत के रूप में जाने-जाने लगे कालंतर में चैत्य वो चीजों होता था जहां पे बहुत पूजा करते थे चैत्य ग्रीप क्यों होता है जहां पे पूजा किया जाता था रिगवेद ने स्थूप का उलेक अगनी की उठती हुई अगनी की उठती जो अलायों के रूपने हुआ है असपश्टूप्ते स्थूप की परंपरा बहुत काल से पहले भी थी लेकिन जब असोप के समय में आया तो बहुत ज्यादा परंपरा होगी असोप को यह माना जाता है कि असोप ने लगभग 84,000, 84,000 इस्थूपों का निर्माड कराया जिसमें से उसमें दो इस्थूप बहुत प्रमुख थे वो तो सांची का इस्थूप और भरहुत का इस्थूप सुथपिटक के महारिबान सुथ के अनुसार स्वयम महात्मा बुद्ध दोरा अपने सरीर के अउसेशों पर इस्थूप बनाने का विचार लिया गया था असोक आवधान नामक बौध ग्रंत के अनुशार असोक ने बुद्ध के अवसेशों पर इस्टूप बनाने का आदेश दिया था इस्टूपों में मात्मा बुद्ध तता उनके सिश्चों के अवसेश सुरच्छित रखने के कारण वे बौध आस्था था उपासना के प्रमुख केंद्र बन गये तो आज मैंने आपको थोड़ा से इस्टूप के बारे मताएं कल में इस्टूप कितने प्रकार क्या होता है इस्टूप की रचना क्या होती है दो चीजों को मैं बताऊंगा फिर मैं आपको सांची और भरहुत के बारे में बताऊंगा कि उनकी प्रमुख भी सेस्ता क्या है और भारत में वो क्यों इतना famous है So thank you very much To watch my program Discover History, Discover India भारत को जानिये और भारत की खोज करिये हमारा देश महांतम देश होने से एक है Thank you so much All the best